हेलो कीट्स हावर यू गुट मॉर्निंग एबरिबान माइनेम इस रजनी और मैं आपकी मैम मिसिस रजनी मैम अब देखिए बच्चों आज आपका किस चीज का टर्ण है आज आपका हिंदी का टर्ण है ओके तो आज हम हिंदी इंग्लिश और जी के क्या क्या पढ़ेंगे आ देखिए बच्चों सबसे पहले मैं आपको बता दू हिंदी में हम आपको एक नई एक्सराइस कराने जा रहे हैं ओके जिसे आपको अपनी नौट बुक में करना है चीक कौन-कौन बच्चा तयार है देखिए सबसे पहले आप वीडियो को बहुत ध्यान से देखा करें सबसे पहले हम क्या करते हैं सबसे पहले हम क्या करते हैं बच्चों सबसे पहले हम डेट डालते हैं हाना डेट क्या है आज कौन सी डेट है आज है आपकी फोर मन नाइन ट्वंटी ओके इसके बाद हम यहापकर क्या डालेंगे हिंदी क्योंकि हम क्या पढ़ रहे हैं हिंदी और यहाँ पर हमारा क्या आ जाएगा Homework ओके वच्चों इसके बाद में देखिए हम यहाँ पर डालेंगे Question Question हमारा क्या है हमें दो वर्णों को मिलाकर शब्द बनाना है ओके देखिए दो वर्णों को चोड़ कर शब्द बनाए तो कौन-कौन वच्चा तयार है मेरे साथ दो वर्णों को जोड़ कर शब्द बनाने है आपको मैंने पहले रीड कराया था रीड कराया था ना मैंने दो वर्णों को किस तरह तरह हमें मिलाकर पढ़ना है और किस तरह हमें जोड़ कर शब्द बनाना है है ना बताई था ना मैंने तो यह आपको देखिए इस तरीके से करना है ठीके बटा स्टार्ट करते हैं देखिए यह मैं पैरेंस से कहना चाहूंगी कि आप इस वर्क को बच्चे को अभी बच्चा छोटा है तो वह अपना आप नहीं कर पाएगा तो इसलिए हमें नोट्बुक में उसे करके देना पड़ेगा है ना तो आप थोड़ा सा हेल्प करिएगा बच्चोंगी उन्हें एक नोट्बुक में अलग पेश पर नए पेश पर डेट डालिएगा सब्जक्ट हिंदी और हॉमवर्थ और एक छोटी सी अक्टिविटी बनाकर बहुत आसान सी देती हूं कोई ऐसी हार्ट नहीं है जो आप नहीं कर सकते हो है ना तो उसे बनाकर करके आप बच्चे से करवाईए तो बच्चा आसानी से कर लेगा है ना तो देखिए स्टार्ट करते हैं यह क्या है हमारा बताएगा कोई बच्चा क्या है यह बताएगा कोई बच्चा क्या है यह का कबूतर क्या है ये बच्चो का कबूतर क्या है का कबूतर ठीक है बटा क्या है का कबूतर ठीक है तो हमें इस का कबूतर का यूज करके दो वर्ड बनाने हैं कैसे बनाएंगे देखे देखे बेटा यह है हमारा क्या है यह बताएगा कोई बच्चा जल्दी बताएए क्या है यह लैला टू क्या है यह लैला टू इसके बाद में बताओ बच्चो यह क्या है बैबत्तक क्या है यह बैबत्तक इसके बाद यह कौन सा वर्ण है मैं मचली कौन सा वर्ण है यह मैं मचली है ना कौन सा वर्ण है यह मैं मचली उसके बाद में ये कौन सा बन है बच्चो ररत और बच्चो ये कौन सा बन है बताईए बटा ये कौन सा बन है बटा बताएगा कोई नहीं कव कव क्या हिए कव कव इसके बाद देखिए ये क्या है बताएगे सभी बच्चे क्या है क्या है ये कज कज ये है जय जहाज क्या है ये जय जहाज चेक है इसके बाद में देखिए बेते इसके बाद में आता है क्या है बच्चो ये सपेरा इसके बाद क्या है ये अब बताईए ये क्या है ह हल क्या है ये है हल तो अब हमने देखा है कि उपर हमारा बना हुआ है क क्या बना हुआ है उपर हमारा क क इसके बाद हमारा बना हुआ है ल ब म तो यह हमारे कितने वर्ण हैं चलिए काउंट करते हैं तो कितने वर्ण है हमारे 8 वर्ण है हमारे है तो अब हमें इन दोनों को मिला कर क्या करना है एक शब्द बनाना है जैसे कि तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाते हैं शब्द देखिए बच्चो इस तरह से आप अपनी नॉट्बुक में बना लेंगे अपनी आप नॉट्बुक में इसी तरह से बनाएंगे तो देखिए बच्चो हमने कैसे मिलाया था पहले कल कल तो हम यहाँ पर लिख देंगे तलकल उके इन दोनों को जोड़ करके हमने क्या बनाया कल कल इसके बाद कब हमें क्या शब्द को सभी के साथ में जोड़ना है जो हमारा कवर्ण है उसे हमें सभी बनों के साथ में जोड़कर शब्द बनाना है तो अब फिर उसके बाद बाद कम कर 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 क सबी बच्चे एकदम दियान से देखेंगे इसके बाद में कर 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 कि यह ऐगा पैसए इसके बाद में कर है कर है तो जल्दी जल्दी बताइए बच्चो किसके समझ में आया सबके समझ में आया वेरी गूड आप देखिये अब हम हम इसकी रीड़ करते हैं अब हम इसे रीडिंग करते हैं की ठीक है तो ये वर्क आज आपका हिंदी का है और इस वर्क को आपको अपनी नौट बुक में करना है और इसमें बनाने वाली ऐसी कोई चीज नहीं है इसमें सिर्फ आपको सरकल बनाना है और लाइनिंग खीजनी है आपको लाइन भी खीजनी आती है आपको circle भी बनाना आता है आपको word भी लिखने आते हैं तो इस वाली activity से आप शब्दों को जोड़ कर लिखना सीखेंगे पढ़ना सीखेंगे circle बनाना सीखेंगे line बनाना सीखेंगे तो देखिए आप हम इसकी reading करते हैं किस तरह से पढ़ पढ़ करेंगे आपना कल कल कब कब कम कम कर कर कव कब कज कज कस कस कह कह ओके बच्चों समझ में आया तो इसी तरह से आपको ये वर्क अपनी notebook में करना है ओके ओके बटा समझ माया सभी बच्चों को ठीके बटे इसी तरह से आपको हिंदी में ये वर्क करना है ठीके ये हिंदी का आपका वर्क है इसे आपको बहुत ध्यान पूर्वक ये कुछ सफाई से करना है ठीक है बट उससे पहले आपको वीडियो को बहुत ध्यान से देख गा है ना बच्चों जब भी तो आप वर्क करोगे जब भी तो समझ बायागा ना आपके तो चलिए अब हम next क्या पढ़ेंगे English ओके तो open your book English अब नेक्स्ट आप है हमारा English चलिए आज हम English से पहले जी के कर लेते हैं चीक है आज हम English से पहले क्या कर लेंगे जी के चीक है तो चलिए आज हम English से पहले करेंगे जी के बच्चों एक बात सुनो मैंने आपको ये क्या नम ये मैंने कराई थे सेंस ओर्गेंस चीक है तो sense organs मैंने आपको पहले वाली वीडियो में कराए हुए है तो अब मैं ये आपको दूसरी बार करा रही हूँ तो ये revise भी हो जाएगा आपको और जिन बच्चों के पास ये वाली वीडियो नहीं है वो इसे save करके रखेंगे बहुत ध्यान से देखेंगे तो आपको ये वाली वीडियो बहुत ध्यान से देखनी है और समझना है sense organs क्या होते हैं sense organs बतायागा कोई बचा मैंने पहले भी आपको करवाया हुआ है चलिए देखिए sense organs allow us to enjoy our world can you tell what they do क्या बता सकते हो हम ये sense organs क्या करते हैं कितने होते हैं तो देखिए sense organs कितने होते हैं 5 sense organs 5 के बारे में मैं आपको बता रही हूँ सबसे पहला है आपका ear second eye tongue nose and hand ओके तो ये है आपका सबसे number one पर with our ear we can hear with our ear we can hear ओके तो यहाँ पर क्या आएगा हमारा क्या आएगा बच्चो hear ठीक है तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे h e a r here इसके बाद हमारा आता है next नेक्स्ट देखिए with our tongue we can with our tongue we can taste क्योंकि हम खाकर ही तो हम चक कर दी तो बताते है ना तीखा है मीठा है कड़वा है खटा है तो हम इस कैसे बताते हैं तेस्ट करने के बाद बताते है ना तो हम तेस्ट कौन कर ता हमारी तंग हम यह ठीक है तो हमारी तंग तेस्ट करती है आएगा तेस्ट हीचँ मीन है इसके बाद में आता है with our nose we can smell Smell, जो हम सूंगते हैं, खुश्बू, बद्बू, जो भी, चीक है, तो यहाँ पर क्या एगा हमारा, Smell, S-M-E-L-L, Smell, ओके, इसके बाद में हमारा आता है, With our skin, we can feel, क्या आएगा यहाँ पर, feel, तो जल्दी जल्दी बताईए बच्चों, आपके समझ में आया, देखिये, मैं एक बाद फिर से बता देती हूँ, With our ear, we can hear, हम आवाज सुनते हैं अपने कानों से, ओके, With our eyes, we can see, हम अपनी आँखों से देखते हैं, With our tongue, we can taste, हम अपनी जीव से, अपनी टंग से हम टेस्ट करते हैं, हम स्वाद को चकते हैं, ठीक है, With our nose, we can smell, हम क्या करते हैं, अपनी नाख से, खुश्बू, बदभू को सुन्गते हैं, है न, उससे हमें दुरगंद का पता लगता है, कि हाँ पर क्या है, कोई लगता है न, कई गंदगी हो, तो हम कैसे करते हैं, ऐसे करते हैं, और कई खुश्बू होती हो, तो क्या कहते है कितने अच्छी खुश्बू है, करते हैं न, तो वो हमारी क्या है, वो हम अपनी नाख से स्मेल करते हैं, टीक है, सुन्गते हैं, इसके बाद देखें, वीदावर स्कीन, स्कीन मींस यह जो हमारी हाथ की स्कीन होती है, तो वी कैन फील, यह महसूस करती है, ठंडा, गर्म, यह क्या करती है, फील मींस, महसूस करना, ठीक है, तो हमारी स्कीन थंडे को, गरम को, महसूस करती है, ठीक, इसके बाद देखिए, यह आपका बर्क है, यह आपका जीके का बर्क है, सेन्स औरगी, ओके, इससे आप इस तरहीके से भी कर सकते हैं, सबसे पहले आप इस तरीके से eyes बना सकते हैं जैसे मैंने आपको body parts name कराई थे चीक है इस तरह से आप eyes बना सकते हैं simple सी ओके बच्चो इस तरह से हम इसे black कर देंगे यह मैं आपको चित्र ही बनाने बता रही हूँ इस तरह से आप चित्र बना लेना और वाकी exercise आपको ऐसे ही करनी है जैसे दिखाई दे रही है आपको वीडियो में यह देखा ऐसे eyes के सामने with our eyes we can see bracket बना कर समझ रहे हो इसी तरह से आपको work करना है जैसे यह वीडियो में आपको दिखाई दे रहा है चीक है सबसे पहले क्या करते हैं सबसे पहले हम date डालेंगे यहाँ पर उसके बाद यहाँ से jack डालेंगे और उसके बाद यहाँ पर homework डालेंगे समझ बाए है उसके बाद यहाँ पर डालेंगे हम sense organs ठीक number one eyes eyes से हम क्या कर सकते हैं eyes से हम we can see क्या क्या देख सकते हैं हम eyes से everything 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 इसके बाद में everything के बाद में all words सारा संसार हम अपने आखों से देख सकते हैं ठीक है इसके बाद में next आता है हमारा to next हमारा कौन सा है year ठीक है क्या है ये year तो year से हम क्या कर सकते हैं we can hear hear क्या क्या hear कर सकते हैं music sound means आवाज संगीत ठीक है जो हम अपने कानों से सुन सकते हैं कि नंबर क्रीपर नंबर क्रीपर क्या है हमारा कर दूरी गलत हों गया थोड़ा था देखे फिर से दम नीचे गर्दों बनाएंगे ठीक है बच्चों ये क्या है ये हापी तंग जीव ओके तंग देखे बटा तंग से हम क्या करते हैं वी कैन टेस्ट क्या क्या टेस्ट कर सकते हैं हम स्वीट और टेस्ट कर सकते हैं इसके पाद है हमारा पोट पे कोट पे हमारा क्या है बच्चों एक तो टंग हो गया आईज हो गया नोज क्या कोर पर नोज के नोज बहुत आसान से है बटा जब बनाओ गया आप कराम से बन जाएगा नोज तो नोज से हम क्या करते हैं वी कैन स्मेल इसमेल हम क्या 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 जैसे की इसमेल और फ्रोग्रेंज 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 मेंस होती है खुश्बू ओके हम खुश्बू और बदू दोनों को सूंग सकते हैं एन पाइब आपका फाइक है स्कीन यह हमारी क्या है? स्कीन क्या है बिटाई हमारी? स्कीन we can feel we can feel we can feel cold and hot तो उससे हम ठंडा गर्म महसूस करते हैं स्कीन से समझ में आ गया होगा बच्चों ये आपको नॉट बुक में नहीं करना है ये तो only मैंने आपको एक तरीके से समझाने के लिए लिखा है ये वाला वर्क आपको अपनी नॉट बुक में नहीं करना है ये मैंने only आपको समझाने के लिए बताया है आपको सिर्फ चितर बनाने है पोइंट डालने है डालनी है सब्जेक्ट डालना है नेम लिखने है हमवर्क लिखना है इसके बाद आपको फिर ये लिखना है जो आपकी वीडियो में दिया गया है देखिए बच्चो With our ears we can hear With our eyes we can see With our tongue we can taste With our nose we can smell With our skin we can feel तो बच्चो यह है आज का आपका बर जिसे आपका अपनी notebook में खड़ना है चित्र बना कर करना है वीडियो को पहले बहुत ध्यान से देखेंगे और उसके बाद आप अपना वर्क करेंगे सबसे पहले आप वीडियो को देखा करें सुना करें फूरी वीडियो को उसके बाद कॉपी में वर्क किया करें ठीक है? नॉट्बुक में आप वर्क जब इसटार्ट करणेंगे, जब आप सबसे पहले वीडियो को देख लेंगे, ठीक है? क्योंकि िदीपिड़ी को आप देखोगे निधयान से तो फिर कैसे वर्क करोगे है तो आपको नौट बुक में वर्क करना है जब आप अपनी वीडियो को अच्छी तरह से देख लेंगे समझ लेंगे ठीक है उसके बाद आपको नौट बुक में वर्क करना है ठीक है आज आपको हिंदी में और जीके में वर्क ही दिया गया है क्योंकि इस जीके में आपका वर्क थोड़ा हाड है तो इसलिए आज आपको दो सब्जेक्ट में वर्क दिया गया है बट इंगलिश में आपको राइटिंग वाली बुक का में होमवर्क दे चुकी हूं मैं है ना तो In страш PLAY बढ़ारेंव स्भूब और इंग्लीश को वाली बुक का ही पूर्ग आपको न च्य myösा सेंगे मिसथिक्टि अग्यूंawस बीसां स्वाइब चुन सी मैने अभी आपको करवाई है और एक ये GK में Sense Organs करने है तो आज आपके तीनों सुर्जक्ट में वर्क हो गए एक तो आपको English की Writing Book में वर्क करना है उसके बाद में GK में वर्क करना है आपको Sense Organs उसके बाद में Hindi आपको Activity करनी है आपने Next बहुत दिहान से करेंगे यदि कुछ समझ में नहीं आता है तो आकर बच्चों पूछ सकते हो कोई problem नहीं है कभी भी आकर आप पूछ सकते है यदि कुछ समझ में नहीं आता है तो आज आपके कौन-कौन से वर्क है बच्चों आज आपके Hindi में वर्क है, GK में वर्क है और English की writing book में वर्क है ओके थाइंक यू